Presently का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Presently का इस्तेमाल adverb के रूप में किया जाता है और इसका अर्थ होता है अभी अभी, इस समय, तुरंत, शीघ्र, फिलहाल, अब या कुछ ही वक्त बाद। यानी कि कोई भी चीज़ अभी अभी या वर्तमान में होती है तो उसको हम Presently कहते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि फ़िलहाल वह थोड़ा शांत हुआ तो आप कहेंगे Presently he calmed a little, Presently he calmed a little. या अगर आप ये कहना चाहें कि वह वर्तमान में एक किताब लिख रही है तो आप कहेंगे she is Presently writing a book, she is Presently writing a book. या अगर आप ये कहना चाहें कि डॉक्टर अभी यहीं रहेंगे तो आप कहेंगे the doctor will be here Presently, the doctor will be here Presently.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।